आज हम गेहूँ के आटा से बनाएँगे Tandoori Roti तवे पर। बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट रहता है। और ये रोटी मसालेदार सूखी सब्ज़ी के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। जैसे पनीर का सब्ज़ी हो या सूखी मशरूम मटर की सब्ज़ी हो तो ये रोटी खाने में अच्छा लगता है। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ नंदना और आपका स्वागत है my homely lovely cooking में। तो आइए देखते हैं। तो मैंने यहाँ दो कप गेहूँ के आटा ले लिया। आटा लेने के बाद थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चीनी दिया और बीच में थोड़ा सा जायगा बना के दिया वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल और चाहिए हाफ़ कप खट्टा दही। अब सारे चीज़ को अच्छे से आटे के साथ मिक्स करना है। इस टाइम हम पानी नहीं डालेंगे, सब चीज़ अच्छे से आटे के साथ मिक्स करने के बाद ही थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, फिर आटा को लगाएँगे। तो देखिए, आटा का तो दो बन के तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रखेंगे। पंद्रह बीस मिनट बाद इससे लोइया काट लेंगे। थोड़ा सा आटा छिड़क के जैसे रोटी बनाते ऐसे ही बना लेंगे। फिर रोटी बनाने के बाद रोटी के एक तरफ़ हम थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर देंगे कि उस साइड तवे पर चिपका रहे। तो देखिए इसी तरीक़ा से हम थोड़ा सा पानी दिया और रोटी के चारों ओर लगा दिया। फिर मैं लोहे का तवा लिया, थोड़ा सा गर्म किया तवा को पहले ही। अब गैस का आँच एकदम धीमा कर देंगे और धीमी आँच में एक तरफ़ थोड़ा सा जब हो जाए फिर दूसरी तरफ़ तवा को उल्टा कर लेंगे और अच्छे से चारों ओर से रोटी को सेंक लेंगे। तो देखिए तंदूरी रोटी बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से बाकी रोटी को भी बना लेंगे। जब ये रोटी को आप सर्व करेंगे तब ऊपर से थोड़ा सा घी या मक्खन जो भी आपको पसंद है वो डाल के आप सर्व कर सकते हो। बहुत टेस्टी होता है खाने में और बहुत आसानी से बन जाता है। तो दोस्तों आप भी बनाइए और इसको मसालेदार कुछ भी सूखे सब्जी के साथ सर्व कीजिए। अगर मेरा वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।